लोकसभा चुनाव के नतीजों के बाद ये साफ हो गया है कि आम आदमी पार्टी के मुखिया Arvind Kejriwal के जेल जाने की वजह से दिल्ली के लोग BJP के खिलाफ नहीं हैं। दिल्ली के लोग भी कहीं ना कहीं Kejriwal के खिलाफ कार्रवाई के समर्थन में हैं। दिल्ली में खाता खोलने के लिए Arvind Kejriwal ने खूब तिगरम लगाए थे, लेकिन उनके हाथ खाली ही रहे। दोस्तों, दिल्ली की लड़ाई सबसे ज्यादा दिलचस्प रही। दिल्ली की सातों सीटों पर BJP ने फिर से परचम लहरा लिया है। दिल्ली की सातों सीटों पर BJP ने जीत की हैट्रिक लगाई है। दोस्तों, दिल्ली की सातों सीटों पर आप और Congress गठबंधन में एक साथ चुनाव लड़ रहे थे। आप और Congress के नेता दावे कर रहे थे कि आप और Congress की आंधी के आगे BJP उड़ जाएगी, लेकिन ऐसा हो न सका और BJP की आंधी के आगे आप और Congress एक साथ उड़ गई। आप और Congress ने एक साथ आकर दिल्ली में हवा महल बनाने की कोशिश की, लेकिन दिल्ली की सचेत जनता जानती थी कि ये गठबंधन अव्यवहारिक है, क्योंकि जो आप Congress को भ्रष्टाचार का गंगोत्री बताती थी, आज वही आप Congress के गोद में बैठकर उछल कूद कर रही है। लेकिन आज हम अपने इस रिपोर्ट में आपको बताते हैं वो कारण कि कैसे आप और Congress का गठबंधन दिल्ली में धराशायी हो गया। दरअसल Arvind Kejriwal की पार्टी आप और Congress भले ही साथ मिलकर चुनाव लड़ रहे थे, लेकिन चुनाव प्रचार से लेकर मतदान वाले दिन तक दोनों के कार्यकर्ताओं के बीच समन्वय नहीं दिखाई दिया। मतदान वाले दिन अधिकतर केंद्र पर बूथ कमेटियों के लोग दिखाई नहीं दिए। जहां Congress के उम्मीदवार थे वहां आप कार्यकर्ता नहीं दिखे, जहां आपके उम्मीदवार थे वहां Congress वाले नदारद रहे। राजनीतिक जानकारों की माने तो कार्यकर्ता ही नहीं बल्कि शीर्ष नेताओं में भी समन्वय नहीं दिखा। Rahul Gandhi ने दिल्ली में दो रैली की, लेकिन एक में भी आम आदमी पार्टी के नेताओं को न्योता नहीं दिया, जबकि मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal उस समय चुनाव प्रचार के लिए अंतरिम जमानत पर बाहर थे। यही नहीं, समन्वय के लिए जो समितियां बनी वे भी महज खानापूर्ति तक ही सीमित रही। इसके अलावा भ्रष्टाचार के मामले में Arvind Kejriwal और आपके नेताओं का जेल जाना और उस Congress से हाथ मिलाना जिसे Kejriwal भ्रष्ट कहते थे, ये भी दिल्ली वालों को पसंद नहीं आया। वहीं दिल्ली में संगठन और स्थानीय प्रत्याशियों पर दांव लगाकर BJP अपना किला बचाने में कामयाब रही। लगातार तीसरी बार पार्टी ने राजधानी की सभी सात सीटों पर जीत हासिल की है। इसके लिए पार्टी ने छह सांसदों के टिकट बदल दिए। कई बड़े नामों की चर्चा के बावजूद हाई प्रोफाइल प्रत्याशियों से दूरी बनाई और लंबे समय से संगठन में काम कर रहे स्थानीय नेताओं को टिकट दिया। इस रणनीति से भगवा दल के लिए दिल्ली में जीत की राह आसान हो गई। BJP पर लगातार बाहरी प्रत्याशियों को टिकट देने के आरोप लग रहे थे। विपक्षी दल आप और Congress इसे मुद्दा बना रही थी। इसके अलावा सत्ता विरोधी लहर को दूर करने के लिए BJP ने अपने उम्मीदवारों के टिकट बदलने का फैसला किया। राजधानी की सात लोकसभा सीटों के लिए दो बार में टिकटों की घोषणा की गई। पार्टी ने छह सीटों पर टिकट बदल दिए। BJP ने सभी सीटों पर संगठन से जुड़े नेताओं को टिकट दिया। यही कारण है कि दिल्ली की सभी सात सीटों पर BJP की विजय हो गई, तो वहीं दूसरी तरफ Arvind Kejriwal एंड कंपनी का सभी दांव फेल हो गया। Bureau report, OMH news.
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएँ।